क्या आप जानते हैं कि हम अपने कान यानी Ears से कैसे सुन पाते हैं? चलिए जानते हैं कि हमारे कान कैसे वर्क करते हैं। हमारे कान को तीन भागों में डिवाइड किया जाता है, outer ear, middle ear और inner ear. जब भी कोई साउंड वाइब्रेशन जनरेट होती है तो वो वेव्स की फॉर्म में हमारे outer ear में एंटर होती है। हमारे आउटर पार्ट के एंड पर eardrum प्रेजेंट होता है। जब भी वेव्स eardrum से टकराती हैं तो eardrum वाइब्रेट करने लगता है। Eardrum की वाइब्रेशन से साउंड सिग्नल middle ear में पास होता है। Middle ear में छोटी छोटी तीन हड्डियां पाई जाती हैं, जिन्हें मैलियस, इनकस और स्टेप्स कहा जाता है। इन हड्डियों को ossicles भी कहा जाता है। ये हड्डियां eardrum की वाइब्रेशन के कारण मूव करती हैं और साउंड सिग्नल को inner ear तक पहुंचाती हैं। Inner ear में फ्लूइड फिल्ड चैम्बर उपस्थित होता है जिसे cochlea कहा जाता है। Cochlea स्नेल की तरह दिखता है। इस चैम्बर के अंदर फ्लूइड के साथ साथ टाइनी हेयर सेल्स भी पाए जाते हैं। इन हेयर सेल्स की सरफेस पर हेयर लाइक प्रोजेक्शन पाई जाती है जिन्हें स्टीरोसिलिया कहा जाता है। जब middle ear में मौजूद हड्डियां साउंड सिग्नल को एम्पलीफाई करके cochlea में भेजती हैं तो cochlea में उपस्थित फ्लूइड मूवमेंट करने लगता है। फ्लूइड की मूवमेंट से स्टीरोसिलिया भी मूव करने लगते हैं जिससे साउंड ईयर सेल्स से होता हुआ cochlea या auditory nerve में पहुंच जाता है। Auditory nerve से ये साउंड इलेक्ट्रिकल इंपल्स की फॉर्म में ब्रेन तक पहुंच जाता है और फिर ब्रेन उस सिग्नल को प्रोसेस करके बताता है कि कौन सी साउंड उस तक पहुंची है। इस प्रकार हमारे कान कार्य करते हैं।